दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आज हम करेंगे क्विक Unboxing और साथ ही साथ First Look इस नई डिवाइस की जो कि है स्वाइप की तरफ से। और इस डिवाइस का नाम है Swipe Elite Max. इस डिवाइस की प्राइसिंग रखी गई है तकरीबन ग्यारह हजार रुपए, दस हजार नौ सौ निन्यानवे इसकी एग्जैक्ट price है। और ये Unboxing कुछ इस तरह से इसलिए हो रही है क्योंकि ये डिवाइस हमें थोड़ा देर से मिला है। आज रात को बारह बजे से ये डिवाइस आपको फ्लिपकार्ट पे मिलना शुरू हो जाएगा। तो दिखा देते हैं आपको डिवाइस किस तरह का डिवाइस आता है और साथ ही साथ इस फोन की कैमरा परफॉर्मेंस हम टेस्ट करेंगे और आपको बताएंगे कि किस तरह के sensors आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे है Swipe Elite Max जो कि कुछ इस तरह का दिखता है। आप देख सकते हैं कि पीछे की तरफ आपको ग्लास मिलता है, फ्रंट में भी आपको ग्लास मिलता है और यहाँ पे आपको फुल एच डी डिस्प्ले मिल रहा है जो कि 5.5 इंच का डिस्प्ले है। कलर प्रोडक्शन बढ़िया है, व्यूइंग एंगल्स भी अच्छे हैं डिस्प्ले के और डिस्प्ले की विजिबिलिटी क्लैरिटी में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अब हम बात करें इस फोन की build quality के बारे में तो यहाँ पे आपको मेटल फ्रेम मिलता है जो कि अच्छा लग रहा है, शैम्फर्ड एजेस के साथ है। साथ ही साथ कनेक्टिविटी की बात करें तो बॉटम पे आपको मिलता है micro USB port data syncing and charging के लिए। यहाँ पे जो मैश आप देख रहे हैं ये कुछ नहीं है और अगेन प्राइमरी माइक्रोफोन यहाँ पे दिया गया है। तो लाउड स्पीकर नॉर्मली यहाँ पे होता है लेकिन इस फोन का लाउड स्पीकर पीछे की तरफ यहाँ पे दिया गया है और ये लाउड स्पीकर लाउड है, सिंगल लाउड स्पीकर आपको डिवाइस पे मिल जाता है। यहाँ पे मिलता है fingerprint sensor, Elite branding Swipe की तरफ से, सिंगल एलईडी फ्लैश, 13 मेगापिक्सल का पीडीएफ कैमरा, ये ओमनीविजन सेंसर के साथ आता है, सोनी सेंसर इसमें नहीं है। अगर हम बात करें बटन्स की तो यहाँ पे राइट हैंड साइड पे मेटल फ्रेम पे आपको बटन्स मिलते हैं जो कि पावर एंड स्लीप की है, वॉल्यूम रॉकर है, दोनों ही बटन मेटलिक बटन्स हैं और थोड़ा मूवमेंट है इन बटन्स में, थोड़े से लूज है यहाँ पे ये, तो वो चीज आप नोटिस कीजिएगा। ऊपर टॉप की तरफ आपको मिलता है 3.5 ऑडियो जैक, यहाँ पे एंटीना बैंड्स दिए गए हैं, मेटल फ्रेम के साथ आता है। पीछे और आगे की तरफ आपको टफन ग्लास मिलता है कंपनी की तरफ से जो कि असाही की तरफ से है। तो समझ लीजिए इसमें कॉर्निंग ग्लास तो नहीं है लेकिन असाही ड्रैगन फ्लेयर ग्लास से दोनों फ्रंट और बैक बने हुए हैं। फ्रंट में आपको मिलता है यहाँ पे मेटलिक ईयर पीस और साथ ही साथ यहाँ पे मिलता है आपको 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा जो कि सेल्फीज के लिए ठीक ठाक है। फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा दोनों की परफॉर्मेंस एवरेज है। यहाँ पे अगर हार्डवेयर की बात करें तो हार्डवेयर इस फोन मिलता है स्नैपड्रैगन 430 जो कि एक अच्छा हार्डवेयर माना जाता है। इस फोन की price रखी गई है दस हजार नौ सौ निन्यानवे यानी कि ग्यारह हजार रुपए। और ग्यारह हजार रुपए के हिसाब से अगर आप देखें तो इसमें आपको जो अच्छी बातें मिलती हैं वो है चार जीबी रैम, बत्तीस जीबी की स्टोरेज, साथ ही साथ 5.5 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले जो कि आप देख सकते हैं। क्लैरिटी के मामले में, डिस्प्ले की और विजिबिलिटी के मामले में, कलर प्रोटेक्शन के मामले में, व्यूइंग एंगल्स के मामले में डिस्प्ले इसमें अच्छा मिलता है आपको। और टच स्क्रीन रिस्पॉन्स भी बढ़िया है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। एक और जो चीज स्वाइप ने इसमें अच्छी की है वो ये है कि इसमें जो आपको यूआई मिलता है वो काफी कुछ स्टॉक एंड्रॉइड जैसा है। हालांकि कुछ ब्लॉटवेयर यहाँ पे लोडेड है जो कि आप देख सकते हैं, डेली हंट है, कुछ और एप्लीकेशन भी इंस्टॉल्ड है, लेकिन इसमें काफी कम ब्लॉटवेयर आपको देखने को मिलता है। मैं सेटिंग्स के अंदर आपको कुछ दिखा देता हूँ कि किस तरह की वर्जन ऑफ एंड्रॉइड और क्या स्टोरेज आपको मिल जाती है। तो यहाँ पे मिलता है Android six dot zero dot one Marshmallow इसमें मिल जाता है। इसके बाद स्टोरेज दिखा देते हैं आपको कितनी स्टोरेज इस फोन में मिलती है। तो स्टोरेज है यहाँ पे बत्तीस जीबी, जिसमें से तकरीबन ट्वेंटी फोर जीबी आपको मिल जाता है और इस तरह की स्टोरेज यहाँ पे फ्री मिल रही है। अगर हम रैम की बात करें तो रैम इस फोन के अंदर ज्यादा है, चार जीबी की रैम मिलती है और चार जीबी में से तकरीबन two point three GB free मिल रहा है, यानी कि आप गेमिंग वगैरह अच्छे से कर सकते हैं। अगेन स्नैपड्रैगन फोर थर्टी है यहाँ पे, तो हार्डवेयर अच्छा दिया गया है। और कैमरा की बात करें तो कैमरा थोड़े से एवरेज है। अब हम बाकी चीजें बाद में बताएंगे आपको, पहले दिखाते हैं इसके बॉक्स में और क्या-क्या मिलता है। तो कुछ इस तरह का इसका बॉक्स है, डिवाइस का नाम है Swipe Elite Max और ये इसकी टैगलाइन है। यहाँ पे आप इसकी एमआरपी देखेंगे बॉक्स पे, तो एमआरपी जो यहाँ पे बॉक्स पे दी गई है वो है बारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। और साथ ही साथ क्या यहाँ पे सार वैल्यूज मेंशन है, तो सार वैल्यूज मेंशन नहीं है, लेकिन बैटरी मेंशन है यहाँ पे। तो तीन हजार एम एच की बैटरी आपको मिलती है, नॉन रिमूवेबल बैटरी है, यानी कि बैटरी रिमूव नहीं कर सकते। दो एम्पियर का चार्जर मिलता है, फास्ट चार्जर इसमें सपोर्टेड नहीं है, तो फास्ट चार्जिंग इस डिवाइस में आपको नहीं मिलती है। अब खोलते हैं इसका बॉक्स और दिखाते हैं कि क्या-क्या है इसके अंदर। और डिवाइस तो हमने बाहर निकाल के टेस्ट कर ही लिया है और यहाँ पे कुछ इसके स्क्रीन प्रोटेक्टर जो डिवाइस के साथ आते हैं वो हमने लगा दिए हैं। यहाँ पे मिलता है सिम इजेक्शन टूल और इस बॉक्स को यहाँ पे खोलते हैं और देखते हैं कि और क्या-क्या है। तो यहाँ पे आपको मिल जाती है एक micro USB cable, data syncing charging के लिए स्टैंडर्ड केबल है, और यहाँ पे मिलता है आपको टू एम्पियर का चार्जर। तो अगेन फास्ट चार्जर आपको पैकेज में नहीं मिलेगा, टू एम्पियर का चार्जर मिलता है और यहाँ पे और कुछ नहीं है। तो यही सब चीजें हैं। और एक और चीज यहाँ पे नोटिस करने वाली है कि हेडफोन इसके पैकेज में नहीं आते हैं। अगेन जैसा कि मैंने आपको बताया कि ग्लास मिलता है आपको फ्रंट और बैक में, तो फिंगरप्रिंट थोड़ा ज्यादा यहाँ पे दिखने शुरू हो गए और केस इसके पैकेज में नहीं आता, आपको केस अलग से खरीदना होगा। तो कुछ इस तरह का यहाँ पे है सिनेरियो। अगर हम बात करें कैमरा की तो कैमरा के कुछ रिजल्ट्स आपको दिखा देते हैं और उससे पहले मैं आपको कुछ फोटोज दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो कुछ इस तरह का कैमरा इंटरफेस है, आप देख सकते हैं। ब्यूटिफिकेशन मोड भी दिया गया है, यहाँ से आप फ्रंट कैमरा में टॉगल कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह का फ्रंट कैमरा परफॉर्मेंस आपको मिलती है। थोड़ा सा हेजी है फ्रंट कैमरा का व्यू, इतना ज्यादा स्टेबल नहीं है मेरे हिसाब से। और कुछ फोटोज यहाँ पे दिखा देते हैं कि किस तरह की फोटोज आपको यहाँ पे मिलती है। तो ये एक फ्रंट कैमरा सेल्फी है जो कि आर्टिफिशियल लाइट में ली गई है। आप देख सकते हैं काफी नॉइज यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो कैमरा की परफॉर्मेंस डेफिनेटली फ्रंट कैमरा की परफॉर्मेंस मुझे इतनी अच्छी नहीं लग रही है इस पर्टिकुलर फोटो में। अब ये फोटो जो है इनफ्लो ऑफ द लाइट है और ये फोटो बेहतर दिख रही है, लेकिन इसमें भी अगर आप जूम इन करेंगे तो आपको क्लैरिटी नहीं मिलेगी।
थोड़ा सॉफ्टनेस मिलेगी फोटो में और थोड़ी पिक्सलेशन मिलेगी। अगेन जैसे कि मैंने कहा, इस डिवाइस के अंदर हार्डवेयर अच्छा है और ओवरऑल परफॉर्मेंस भी बढ़िया रहेगी चार जीबी रैम की वजह से, लेकिन कैमरा परफॉर्मेंस जो है वो बस ठीक ठाक होगी। Low light camera performance impressive नहीं है, डे लाइट में आप फिर भी अच्छे फोटो जो है ले पाएंगे। ये एक और लो लाइट फोटो है, इसमें आप देख सकते हैं कि अच्छे कलर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, लेकिन क्लैरिटी में कहीं ना कहीं कुछ कमी है। अब ये एक मैक्रो फोटो है, अब ये मैक्रो फोटो ओवरऑल तो सही आई है, कोई दिक्कत नहीं है। तो फोटोज आप अच्छे ले सकते हैं प्रोवाइडेड कि आप डिवाइस को थोड़ा स्टिल होल्ड करें, थोड़ा स्टेबल रखें, तो आप फोटो जो है अच्छे ले पाएंगे और नॉइज वगैरह आपको कम देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल मैं कहूंगा कि रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा दोनों ही एवरेज हैं। अब हम बात करते हैं इसके sensors की, और यहाँ पे क्वाड्रेंट स्टैंडर्ड हमने डाल दिया है, तो यहाँ पे दिखा देते हैं आपको क्या क्या sensors आपको देखने को मिल जाते हैं डिवाइस में। तो सिस्टम इंफॉर्मेशन में गए हम, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्नैपड्रैगन 430 है ये, M S M eight nine three seven, और यहाँ पे मिलते हैं हमें ग्राफिक की इंफॉर्मेशन। तो फुल एच डी डिस्प्ले है, साथ ही साथ कैपेसिटिव बटन जो है यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर दिए गए हैं, और जो नोटिफिकेशन लाइट है वो हमें कहीं नहीं दिख रही है, और सेकेंडरी माइक्रोफोन भी हमें नहीं मिला है इस डिवाइस पे। अब हम बात करते हैं यहाँ पे sensors की, तो sensors के मामले में कहीं कोई कमी नहीं दिख रही है। मैग्नेटिक फील्ड सेंसर है, जायरोस्कोप सेंसर है यहाँ पे, और स्टेप डिटेक्टर, काउंटर, सारे जो एसेंशियल sensors हैं दिए गए हैं। पेडोमीटर सेंसर भी है, तो सेंसर वाइज कोई कमी नहीं है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए। I hope ये क्विक वीडियो आपको पसंद आएगा। इस वीडियो को हम कोशिश करेंगे जल्द से जल्द लगा दें और आप देख पाएं कि किस तरह का डिवाइस है। ये कोई फुल Review नहीं है, ये क्विक Hands on है, तो बस इसे इतना ही मानेगा। यहाँ पे आपको जो सिम ट्रे मिलती है वो हाइब्रिड सिम ट्रे है, यानी कि आप इसमें सिम कार्ड भी लगा सकते हैं, अदरवाइज डुअल सिम कनेक्टिविटी के साथ आता है, और दोनों ही सिम कार्ड पे आपको फोर जी का सपोर्ट भी मिल जाता है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबाइए, अगर आपको इस तरह के वीडियोस और देखने हैं तो subscribe बटन दबाइए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।